नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं लेकर आया हूं बेसिक english की क्लास। आप लोगों से रिक्वेस्ट है आज की video बिल्कुल भी स्किप ना करें, यदि आपको english आती है नहीं आती है, दोनों ही कंडीशन में, क्योंकि इतनी अच्छी बात बताने वाला हूं आपको, बहुत ही ज़्यादा जो कंफ्यूजन रहते हैं आपके मन में वो क्लियर होने वाला है। जो जानते हैं वो भी देखिए, लास्ट में आपको कुछ ना कुछ नया चीज़ जानने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसिक english में ज़्यादातर आप सभी को पता है, जो भी नया english सीख रहे हैं, टेंसेस सीख रहे हैं, मॉडल सीख रहे हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है समझने में, क्योंकि हमें क्या है, हम जिन्हें पता है वो आराम से आते हैं, सब्जेक्ट क्या, ऑब्जेक्ट क्या, अदर वर्ब क्या होते हैं, अदर वर्ड जो होते हैं, हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, वर्ब क्या होता है, कंफ्यूज रहते हैं, वर्ब, हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, first person, second person, third person, first, first person singular, first person, uh, plural, second person, third person, है ना, उसमें भी सिंगुलर प्लूरल जो स-, एक वचन बहुवचन, तो इतनी ज़्यादा मतलब हौच पौच हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता है। जो टेंस बनाते हैं तो वो उन्हें समझ ही नहीं आता है बिल्कुल। फिर बोलते हैं टेंस बहुत ही कठिन है सर, ये तो ऐसे ऐसे कंडीशन रहते हैं वहाँ पे कि फर्स्ट पर्सन सिंगुलर के साथ ये लगेगा, वो हेल्पिंग वर्ब लगेगा, अब वर्ब कौन सा, वर्ब के फॉर्म्स कौन कौन से, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन। तो वो सभी चीज़ें आज बहुत ही आसान तरीके से क्लियर करने वाला हूँ। आज की बात आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि फर्स्ट पर्सन क्या है, सेकंड क्या है, थर्ड क्या है, कहाँ पे हमें पता चलेगा सब्जेक्ट कहाँ पे लिखते हैं, हेल्पिंग वर्ब कहाँ पे लिखते हैं, हर चीज़ क्लियर होने वाली है। देखिए मैंने लिखा हुआ है subject, helping verb, verb, object, other words, first person, second, third person, singular, plural, verb के फॉर्म्स। यही सब तो होता है ना कंफ्यूजन, जिन्हें पता है अच्छी बात है, लेकिन उन्हें भी कुछ नया चीज़ सीखने को मिलेगा। चलिए आसानी से समझते हैं। एक सेंटेंस मैंने लिखा हुआ है, मैं प्रतिदिन स्कूल जा रहा हूं, ठीक है, कोई भी टेंस का हो सकता है, उससे हमें मतलब यहाँ पे टेंस नहीं सीख रहे हैं, हम ये जान रहे हैं कि यहाँ पे कौन सा चीज़ सब्जेक्ट है, कौन सा हेल्पिंग वर्ब है, वर्ब ये जानना है। अब हिंदी में तो आपको समझ नहीं आएगा कि भाई यहाँ पे कौन सा वर्ब समझ आ जाएगा, लेकिन जब english में ट्रांसलेशन करूंगा फिर मैं आपको समझाऊंगा तो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगा। मैं प्रतिदिन स्कूल जा रहा हूं, जिन्हें टेंस पता है अच्छी बात है, नहीं पता है कोई बात नहीं, पता है उन्हें तो ये पता है जहां पर है, हूं, है आ गया, यानी कि प्रेजेंट टेंस है, रहा रही आ गया यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। जहां पे कैसे लिखते हैं चलिए देखिए। तो सबसे पहले हम लिखते हैं, कोई भी टेंस यदि बना रहे हैं, सबसे पहले हमको लिखना होता है सब्जेक्ट। क्या लिखना होता है? सब्जेक्ट। तो आप सब्जेक्ट किसे कहते हैं, सब्जेक्ट के बारे में जानते हैं। सब्जेक्ट का मतलब होता है, ऐसे कोई विषय नहीं, हिंदी अंग्रेजी ये सब्जेक्ट यहाँ पे नहीं। सब्जेक्ट यानी होता है वो जो काम करने वाला व्यक्ति या जो वो काम कर रहा है, कर रही है, उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। जैसे मैं प्रतिदिन स्कूल जा रहा हूं, कौन स्कूल जा रहा है? मैं, तो मैं यहाँ पे सब्जेक्ट होगा। यहाँ पे होता है तुम आम खाते हो, तो कौन, कौन आम खाता है? तुम, तो वहां पे तुम सब्जेक्ट होगा। मेरी माँ बाजार जाती थी, जाती है, जा रही थी, जो भी बोल दो, तो कौन बाजार जाती थी, जा रही थी? मेरी माँ, तो वहां पे माई मदर सब्जेक्ट हो जाएगा। तो सब्जेक्ट कौन है? जो टेंस में आपको पता है कोई भी काम हो रहा है तो ही टेंस का यूज करेंगे। वह होशियार लड़का है, ये टेंस नहीं है, यहाँ पे वो लड़का होशियार है सिर्फ बता रहा है, टेंस का यूज नहीं हो रहा है यहाँ पे। वह लड़का खा रहा है, वह लड़का सो रहा है, जब तक कोई वर्ब ना हो, कोई काम ना हो, टेंस का यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहे हैं मैं प्रतिदिन स्कूल जा रहा हूं, तो जो स्कूल जाने वाला है, जो काम करने वाला, वो सब्जेक्ट है। क्लियर हो गया? सब्जेक्ट किसे कहते हैं? कोई काम करने वाला, उस वर्ब में जो काम कर रहा है या कर रही है वही सब्जेक्ट है। तो सबसे पहले हमें सब्जेक्ट लिखना है, तो सब्जेक्ट कौन हो गया? ये मैं यहाँ पे। और अलग-अलग सेंटेंस में अलग-अलग सब्जेक्ट हो, तुम, यू, ही, शी, इट। तो यहाँ पे हमने लिख दिया मैं के लिए आई का यूज करते हैं, मैंने लिखा आई, ठीक है। अब आते हैं हम, जब ये टेंस बना रहे हैं तो अलग-अलग टेंस का अलग-अलग फॉर्मूला होता है, इसका बता रहा हूं। इसका रूल क्या रहता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, ऐसे लिख देता हूं, प्लस हम लिखते हैं helping verb, H V short form में लिख दिया हूं, प्लस हम लिखते हैं वर्ब, है ना, वर्ब का first form, plus I N G लगाते हैं और प्लस ऑब्जेक्ट लिखते हैं और प्लस अदर वर्ब लिखते हैं, अदर वर्ड जिसे हम कहते हैं, अदर वर्ड, ठीक है। चलिए अब इतना सारा कंफ्यूजन कोई बात नहीं। सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लिख लिया आई। अब यहाँ पे बोल रहा है हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं, हर टाइम में हेल्पिंग वर्ब नहीं आता, एग्जांपल आपको देने वाला हूँ, सब में नहीं आता। अब ये हेल्पिंग वर्ब क्या है? हेल्पिंग वर्ब, वर्ब यानी तो काम हो गया, ये आपको पता, वर्ब यानी कोई भी काम को वर्ब कहते हैं। हेल्पिंग वर्ब क्या है? वर्ब के सब्जेक्ट को हेल्प करने वाला है ना, वो हेल्पिंग वर्ब होता है, जो सब्जेक्ट के साथ लगता है उसे हम हेल्पिंग वर्ब कहते हैं। जैसे कि is, am, are, was, were, have, has, had, है ना, हैज बीन, हैड बीन और बहुत सारे, उसे हम हेल्पिंग वर्ब कहते हैं। क्लियर हो गया? यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब में कोई काम से कोई लेन देन नहीं है, जा रहा था, इससे कोई मतलब नहीं है। हेल्पिंग वर्ब क्या होते हैं वही सब मैंने बताया, अलग-अलग टेंस के हिसाब से अलग-अलग होते हैं, कहीं में लगते हैं कहीं में नहीं लगते। तो हेल्पिंग वर्ब जैसे कि is, am, are, was, were. तो जो यहाँ जो इस टेंस लिखा है इसमें हेल्पिंग वर्ब होता है is, am, are, is, am और आर। हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे क्या होता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज, एम या फिर आर। और हमें ये बाद में आपको टेंस में समझाऊंगा कि इज के साथ लगता है, एम के साथ लगता है और आर के साथ लगता है। तो आपको बताऊंगा तीनों हेल्पिंग वर्ब में एक लगेगा, आई के साथ लगता है एम, आई इज नहीं होगा ना आई आर नहीं होगा। हेल्पिंग वर्ब जिसके साथ लगता है उसी के साथ ही लगता है, तो I am हो जाएगा। अब आपको पता चल गया सब्जेक्ट क्या है, आई, हेल्पिंग वर्ब क्या है, एम, ठीक है। अब यहीं पे यू होता तो यू के साथ आर लगता, ही होता तो ही के साथ इज लगता। तो ये सब्जेक्ट, ये हेल्पिंग वर्ब। आगे बढ़ते हैं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ना है तो पहले देखते हैं वर्ब क्या चीज है। वर्ब, वर्ब हम आर को थोड़ा साइलेंट बोलते हैं, वर्ब ऐसे बोल देते हैं, जैसे डॉक्टर ना बोल के डॉक्टर, टीचर ना बोल के टीचर, थोड़ा आर को साइलेंट कर देते हैं। वैसे ही वर्ब ना बोल के वर्ब ऐसे बोल देते हैं। वर्ब यानी काम, कोई भी कार्य, दौड़ना, भागना, खाना, सोना, किसी चीज के बारे में सोचना, रोना, गाना, सभी वर्ब है, काम यानी वर्ब। तो I am, अब काम को लिखना है, वो क्या काम कर रहा है, प्रतिदिन कोई काम है नहीं, स्कूल कोई काम है नहीं, रहा रही काम है नहीं, जा रहा हूं, जाना काम है। तो जा रहा है, खा रहा है, पी रही है, खाती थी, पीती थी, सोती थी, सोचती थी, कोई भी काम है उसे वर्ब कहते हैं।
अब यहाँ पे आ गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ये जो लास्ट वाला चीज उसे अभी आपको बता देता हूँ वर्ब के फॉर्म्स क्या चीज है। वर्ब के बाद मुझे लिखना था तो भूल गया तो लास्ट में लिखा। अब वर्ब तो समझ आ गया सर कि जाने को हम गो बोलते हैं, लेकिन सब में गो लिखेंगे क्या? नहीं, वर्ब का फर्स्ट लिखा हुआ है, first form, second form, ING form, ये क्या क्या चीज है चलिए आपको गो का ही बता देता हूं। तीन फॉर्म होते हैं मेनली, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और एक फॉर्म होता है फोर्थ जिसे हम आईएनजी फॉर्म कहते हैं। फर्स्ट फॉर्म जैसे गो, जाने को गो बोलते हैं, फर्स्ट फॉर्म हो गया गो। इसी का सेकंड फॉर्म होता है वेंट और इसी का थर्ड फॉर्म होता है गॉन, गो वेंट गॉन। और इसी में आईएनजी फॉर्म, तो आईएनजी हमेशा ये फर्स्ट फॉर्म के साथ ही जुड़ता है, कभी भी वेंटिंग या गोइंग नहीं होगा, सॉरी गोनिंग नहीं होगा, फर्स्ट फॉर्म के साथ ही आईएनजी जुड़ता है। यानी कि क्या हो जाएगा, थोड़ा यहाँ पे लिख देता हूं गो और इसमें जुड़ेगा गोइंग। क्लियर हो गया, स्पष्ट हो गया। तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ना है बोल रहा है। कभी भी आप वेंट में आईएनजी या गो, कभी भी फर्स्ट फॉर्म जो भी रहेगा, अच्छा ईट है तो ईटिंग होगा, रन है तो रनिंग, उसके सेकंड फॉर्म में आईएनजी जुड़ेगा, फर्स्ट में ही जुड़ता है। ये भी क्लियर हो गया। तो जाने को मैं लिखूंगा गो। अब बोलेंगे सर सेकंड और थर्ड का यूज क्यों नहीं कर रहे हैं? सेकंड का यूज अलग टेंस में करते हैं, थर्ड का यूज जो परफेक्ट टेंस होता है वहां करते हैं, वो सब आपको टेंस में पता चल जाएगा। यहाँ पे देखिए कंटिन्यूअस टेंस में इज एम आर के साथ आईएनजी फॉर्म होता है। तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, गो का फर्स्ट फॉर्म हो गया, गो, जाने को, जाने को बोलते हैं गो फर्स्ट फॉर्म, और इसमें लिखा हुआ है उस साथ आईएनजी जोड़ना है तो आईएनजी जोड़ दीजिए। आई एम गोइंग, मैं जा रहा हूं, यहां तक हो गया। अब क्या बोल रहा है, ऑब्जेक्ट लिखना है। अब आप पूछेंगे सर ऑब्जेक्ट क्या है? ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब होता है वो व्यक्ति है ना जो काम कर रहा है तो कहां जा रहा है, वो क्या खा रहा है, वो क्या पी रहा है, क्या सोच रहा है। तो वो जो चीज खा रहा है, वो जहां जा रहा है, वो जो चीज कर रहा है, उस वस्तु को, उस जगह को हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। वो कहां जा रहा है? स्कूल जा रहा है। मेरा दोस्त फुटबॉल खेल रहा है तो क्या खेल रहा है? फुटबॉल खेल रहा है, तो फुटबॉल ऑब्जेक्ट हो जाएगा। घर जा रहा हूं तो घर ऑब्जेक्ट हो जाएगा। जंगल जा रहा हूं या जंगल गया था तो कहां गया था? जंगल गया था। आम खाता हूं तो आम ऑब्जेक्ट हो गया। दूध पीता हूं तो दूध ऑब्जेक्ट हो गया। तो आप जो चीज करते हो, या सॉरी जो चीज करते हो, जहां जाते हो, जो पढ़ते हो, जहां खाते हो, जो चीज खाते हो, जो चीज पीते हो, उसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। यानी कि कोई वस्तु या कोई स्थान को हम सीधी सी बात है ऑब्जेक्ट कहेंगे। तो चलिए ऑब्जेक्ट लिख दी-, लिख दीजिए कि आई एम गोइंग, कहाँ जाता हूँ? स्कूल जाता हूँ। तो स्कूल को स्कूल ही बोलेंगे, लेकिन डायरेक्ट स्कूल नहीं लिखते हम, कहीं जाते हैं तो प्रेपोजिशन टू का यूज, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। टू का यूज करते हैं, दिल्ली जा रहा है तो टू दिल्ली, है ना, और कहीं जा रहा है, जंगल जा रहा है तो टू द जंगल, ऐसे हम टू का यूज करते हैं। टू, अब स्कूल को लिख दीजिए।
अब यहाँ तक तो कंप्लीट हो गया क्या सर? नहीं, एक चीज और बचा हुआ है। ये प्रतिदिन क्या चीज है लास्ट में बचा हुआ है, यहाँ पे देखिए अदर वर्ड्स। अब जब पूरा हम लिख चुके हैं, सब्जेक्ट लिख लिया हमने, हेल्पिंग वर्ब लिख लिया हमने, ये जाने में है ना फर्स्ट फॉर्म में एनजी जोड़ दिया, कहाँ जा रहा है, क्या खा रहा है उसे हमने लिख दिया। उसके बाद भी और जो चीज जुड़ी हुई रहती है अलग से लास्ट में हम उसे लिखते हैं अदर वर्ड्स, और भी अन्य शब्द को अभी एक्स्ट्रा है, इसमें से सब्जेक्ट हो गया है ना, ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ये आपका वर्ब हो गया, सब चीज हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया, रहा रही का एम लग गया। अब ये जो बच गया लास्ट में है ना, भले लिखा सेकंड में है, लिखा सेकंड में है, लेकिन जब english ट्रांसलेशन करते हैं आपको पता है इस हिसाब से करते हैं। पहले सब्जेक्ट को लिखेंगे, फिर is M R जो भी हेल्पिंग वर्ब है लिखेंगे, फिर वर्ब को लिखते हैं, फिर हम कहाँ जा रहा है उसे लिखते हैं, फिर अदर वर्ब को, अदर वर्ड्स को लिखते हैं। तो प्रतिदिन यानी क्या होता है, एवरी डे, तो हम लिख देंगे इसको लास्ट में, क्योंकि लिखा हुआ है देखिए अदर वर्ड्स लास्ट में, ऑब्जेक्ट के बाद अदर वर्ड्स। तो ये हो गया आपका एवरी डे, बस कंप्लीट। एक दो एग्जांपल और दूंगा, आज की क्लास यहां तक कंप्लीट हो जाएगा, फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन बहुत ही इजी वे पे बताने वाला हूं। क्लियर हो गया यहाँ पे, I am going to school every day, मैं प्रतिदिन स्कूल जा रहा हूं। आगे देखते हैं, यहां पर भी आपको सेम मिलेगा, वह अपने भाई के साथ बाजार गया था, गया था, चुका था, लिया था, तो इसे हम बोलते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस। ये आप मत सोचिए कौन सा टेंस है, ये आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। ये आपका है गया था, तो हम बोलते हैं वहां पे पास्ट परफेक्ट टेंस। अब पास्ट परफेक्ट टेंस का भी ऐसे स्ट्रक्चर होता है, तो यही तो आप घबराते हो ना सर, ये सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब क्या चीज है, वही आपको बता रहा हूं। तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है पास्ट परफेक्ट टेंस का, यहीं पे लिख देता हूं ताकि आपको नीचे लिख दूंगा फिर, ठीक है। इसका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पहले लिखते हैं हम, एस यू बी सब्जेक्ट, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, प्लस हम यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, हेल्पिंग वर्ब, तो कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगता है, हैड लगता है। क्या लगता है, हैड। नीचे ऐसे लिख देता हूँ, ऐसे एच ए डी हैड लिख देता हूँ ताकि समझ जाओ। फिर हम लिखते हैं वर्ब, वर्ब यानी काम का थर्ड फॉर्म। अब आपको समझ आया, थर्ड फॉर्म लिखना है यहाँ पे, ये वाला थर्ड फॉर्म लिखना है, और फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे, और उसके अलावा कुछ होगा तो फिर हम लिखेंगे अदर वर्ड। जरूरी नहीं है कि सब में ऑब्जेक्ट ही मिले, सब में अदर वर्ड्स हो, कोई जरूरी नहीं है। एक एग्जांपल यहाँ पे आपको देने वाला हूँ जहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है, मतलब अदर वर्ड और ऑब्जेक्ट नहीं है। चलिए इसे बना के देखते हैं। सब्जेक्ट क्या चीज है, अब आप समझ गए, वो जो काम कर रहा था या करता है वो सब्जेक्ट है। तो कौन, वह अपने भाई के साथ बाजार गया था। कौन बाजार गया था? अपने, उसका भाई बाजार गया था क्या? नहीं, वह अपने भाई के साथ बाजार गया था। तो कौन गया था? वह बाजार गया था। वह मेन सब्जेक्ट तो ये ना, वह गया था। तो वह को हम क्या बोलते हैं, यदि लड़का है, पुरुष है, गया था लिखा ना, तो ही, यदि वह बाजार गई थी तो शी लिखते हैं। तो वह को हम लिखें सब्जेक्ट क्या है, ही, तो हमने लिख दिया ही। सब्जेक्ट हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब बोल रहा है हेल्पिंग वर्ब लिखिए, तो भाई यहाँ पे परेशान होने की बात, बात नहीं है past perfect continue, sorry past perfect tense में, क्योंकि प्रेजेंट में था इज एम आर, तो सोचना पड़ता था किसके साथ एम लगा, किसके साथ इज, किसके साथ आर। यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है, पास्ट परफेक्ट में सबके साथ हैड लगता है, ही है तो हैड, आई है तो हैड, यू है तो हैड, सबके साथ हैड। तो हम यहाँ पे हैड लिख देते हैं। चलिए हेल्पिंग वर्ब भी कंप्लीट हो गया।
ही हैड, ये भी कंप्लीट हो गया। प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है, यहाँ पे कोई आईएनजी नहीं, वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है। तो गया था, जाना, गया, गई, सबका मतलब होता है गो, तो हमें गो नहीं लिखना है, थर्ड फॉर्म गॉन है, तो याद क्लियर हो गया आपको, गॉन लिखना है। तो ही हैड गॉन लिख दिया हमने। गो क्यों नहीं लिखा समझ आ गया, क्योंकि नियम ही नहीं है, थर्ड फॉर्म लिखना है। आईएनजी क्यों नहीं लिखा, नियम ही नहीं है, थर्ड वो आपका थर्ड फॉर्म, तो थर्ड फॉर्म में गॉन है। अलग अलग का अलग अलग थर्ड फॉर्म होता है, क्लियर है। ही हैड गॉन, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब क्या बोल रहा हूँ, ऑब्जेक्ट लिखिए, तो ऑब्जेक्ट मैंने बताया था ना, कहाँ गया था, क्या खाया था, तो बताइए कहाँ गया था, वह अपने भाई के साथ बाजार गया था। तो मैंने बताया था टू का यूज करेंगे, टू, टू द मार्केट या फिर टू मार्केट भी लिख सकते हो, लेकिन हम टू द मार्केट ज्यादा सही रहता है। He had gone to the market, बाजार गया था। ऑब्जेक्ट भी क्लियर हो गया। अब बच गया अदर, अदर वर्ड, क्या अदर वर्ड, अपने भाई के साथ बच गया, तो लिख दो ना अपने भाई के साथ, तो साथ को हम बोलते हैं विथ, क्या बोलते हैं, विथ, साथ में। अपने भाई को हम बोलते हैं हिज ब्रदर, लड़का है तो हम लिखेंगे हिज ब्रदर। ये अपने के लिए हमने हिज का यूज किया, साथ के लिए विथ का यूज किया, भाई के लिए ब्रदर, पूरा चीज यूज हो गया, क्लियर हो गया। Subject he, helping verb had, verb का थर्ड फॉर्म गॉन, ऑब्जेक्ट बाजार गया था तो हम टू द मार्केट लिखते हैं, स्कूल है तो टू स्कूल लिख देते हैं, और भाई के साथ तो कभी भी हिज ब्रदर विथ ऐसे लिखेंगे, साथ यानी विथ पहले लिखते हैं, विथ साथ में अपने भाई हिज ब्रदर, हो गया कंप्लीट। एक और आपको क्यों दिया हूं एग्जांपल, ताकि आपको बताना चाहूंगा कि हर बार जरूरी नहीं है कि आपको सब्जेक्ट और वर्ब के अलावा आपको ऑब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब मिले, सॉरी वो आपको हेल्पिंग वर्ब मिले या फिर आपको ऑब्जेक्ट मिले या फिर आपको अदर वर्ड्स मिले। देखिए तुम खेलते हो, बहुत ईजी है, ये आपका ता है ती है आ गया, मतलब ये आपका होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। बहुत कंफ्यूज मत हो, ये टेंस के बारे में अलग से बताने वाला हूँ। तो उसका होता है सब्जेक्ट लिखते हैं हम, प्लस हम लिखते हैं कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं, देखिए कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं, ठीक है, हम सीधा लिखते हैं वर्ब, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, उसमें जरूरी हो तो एस या फिर ई एस जोड़ते हैं, जरूरी हो तो, क्यों जरूरी हो, सब्जेक्ट के हिसाब से पता चलता है एस ई एस जोड़ना है कि नहीं, वो भी बता दूंगा आपको। प्लस यदि हो तो फिर ऑब्जेक्ट, प्लस यदि हो तो फिर अदर वर्ड्स। चलिए देखते हैं क्या क्या चीज है। पहले लिखते हैं तुम खेलते हो, कौन सब्जेक्ट कौन है, तुम, क्योंकि तुम खेलते हो ना, मैं तो नहीं खेलता, तुम, तो पहले हमने लिखते हैं यू, क्लियर हो गया। अब क्या इज एम आर कुछ लगेगा नहीं, यहाँ तो हेल्पिंग वर्ब है ही नहीं, तो हेल्पिंग वर्ब भूल जाओ। अब सीधा आते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में, वर्ब खेलते हो तो खेलना है ना होता प्ले, तो हम लिखेंगे प्ले। अब आप बोलेंगे सर एस से ई एस लिखा है, क्या जोड़ दे? नहीं, आपको नहीं जोड़ना। इसका रूल है कि आई यू वी दे के साथ एस ई एस नहीं जुड़ता है। ही सी इट यदि होता तो फिर हम प्लेस लिख देते थे, अभी आपको बताने वाला हूँ। यू प्ले, यहां तक देख लेते हैं, यू प्ले।
अब बोल रहा है ऑब्जेक्ट, कुछ है क्या ऑब्जेक्ट, क्या खेलते हो? नहीं। यदि होता तुम फुटबॉल खेलते हो, हम लिखते यू प्ले फुटबॉल। ऑब्जेक्ट क्या खेलते हो, क्या खाते हो, नहीं है ना। तुम क्रिकेट खेलते हो, यू प्ले क्रिकेट, अब नहीं है, यू प्ले, बस खत्म हो गया। और अदर वर्ड छोड़ दो, ऑब्जेक्ट ही नहीं यहाँ पे। तो ऐसे भी बहुत सारे, अ, व-, वाक्य रहते हैं जहाँ पे केवल सब्जेक्ट और आपको हेल्पिंग, अ, हेल्पिंग वर्ब तो है ही नहीं, केवल सब्जेक्ट और आपको वर्ब मिल गया। यही ऐसे होता वह फुटबॉल खेलता है, लिख ही देता हूँ भैया आपके लिए, इतना तो कर सकता हूँ। वह फुटबॉल, प्लीज देखेंगे अभी फर्स्ट सेकंड फॉर्म बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ। वह फुटबॉल खेलता है, मान लीजिए खेलती है लिख देता हूँ, लड़कियां भी खेलती हैं, तो वह को हम ही नहीं लिखेंगे, हम लिख देते हैं शी। अब प्ले फर्स्ट फॉर्म है, लेकिन आपको पहले ही बताया हूं कि सब्जेक्ट के हिसाब से डिपेंड करता है एस एस लगेगा कि नहीं। तो हाँ भाई शी ही सी इट के साथ एस एस लगता है, तो वाई के साथ एस लगता है, प्लेज। गो होता तो ई एस लगता है, गोज, इसका भी रूल है, अलग से बताऊंगा। सी प्लेस, अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, हाँ है, फुटबॉल खेलती है, क्या खेलती, फुटबॉल, तो सी प्लेस फुटबॉल, तो हमने लिख दिया फुटबॉल, हो गया कंप्लीट आपका। तो इस प्रकार से ये कंप्लीट होता है कि आपको सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब क्या है, वर्ब क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, अदर वर्ड्स क्या है, और वर्ब के फॉर्म्स मैंने पूरा क्लियर कर दिया, फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म। अब आते हैं कि जब आप टेंस पढ़ते हो तो बहुत सारे टेंस में से रूल बताते हैं कि भाई सिंगुलर है ना, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर के साथ इज लगेगा, एम लगेगा, फर्स्ट पर्सन प्लूरल के साथ आर लगेगा। तो आप बोलेंगे अरे ये तो कंफ्यूजिंग है। चलिए देखते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन क्या होता है। सबसे पहले तो आपको यही बताया था फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन को कैसे समझे। सबसे आसान तरीका, फर्स्ट पर्सन वो होता है जो कुछ बोलता है, यानी मैं बोल रहा हूं, यदि मैं बोल रहा हूं कि है ना भाई तुम ऐसे करो, तुम वो करो, तुम जाओ, तुम खाओ, तुम पियो, तो मैं किससे बोल रहा हूं, आपसे बोल रहा हूं, मैं आपसे बोल रहा हूं, तो यहां पे मैं हो गया फर्स्ट पर्सन, मैं फर्स्ट पर्सन हो गया, या हम बोल रहे हैं तो हम लोग फर्स्ट पर्सन हो गया। सेकंड कौन है, आप लोग, आपसे बात कर रहा हूं, जिससे भी बात कर रहा हूं तो यू सेकंड पर्सन हो गया। थर्ड पर्सन क्या होता है, हम दोनों मिलके किसी और के बारे में बात करें, अरे वह लड़का ऐसा था, अरे राहुल ऐसा है, अरे उसके पापा ऐसे हैं, अरे वो यहाँ गया, वो वहाँ गया, तो हम किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो वो थर्ड पर्सन। बहुत ही ईजी, मैं या हम बात कर रहे हैं आपसे तो हम फर्स्ट पर्सन है, सबसे मेन हम है। फिर आपसे बात कर रहे हैं तो आप सेकंड पर्सन हो, और किसी के बारे में यदि बात कर रहे हैं हम थर्ड पर्सन किसी और, तो वो थर्ड पर्सन है। ये इजी है, चलिए समझते हैं। फर्स्ट पर्सन है सिंगुलर, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर यानी होता है एक वचन, अकेला, तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर को हम बोलते हैं आई होता है, आई यानी मैं, ये होता है, याद रख लीजिए, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर आई। अब फर्स्ट पर्सन प्लूरल वी होता है, क्योंकि या तो हम बोल रहे हैं या मैं बोल रहा हूं, ठीक है, मैं या फिर हम, तो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन सिंगुलर में मैं, क्योंकि अकेला हूं, वी यानी हम बहुत सारे लोगों को वी बोलते हैं, तो इसलिए बहुवचन, तो ये दोनों फर्स्ट पर्सन नहीं है। क्लियर, इजी। सेकंड पर्सन का देख लेते हैं, बहुत ही इजी है। सेकंड पर्सन का आपका है यहाँ पे सिंगुलर, पहले की बात है, दो या दो ऐसे बोलते थे, तब हम पहले बहुत से लोग बोलते हैं सर ये सिंगुलर पर्सन, अ, यू तो एक, एक आदमी है, आप या तुम तो एक ही है, तो अब यू के साथ आर क्यों लगाते हो? वी के साथ भी आर लगता है, तो वी तो बहुवचन है, तो बहुवचन के साथ आर लगता है। जैसे बहुत सारे, अ, बहुत सारे घोड़े हैं, बहुत सारे पुस्तकें हैं, तो आप आर लगाते हो प्लूरल, यू के साथ क्यों आर लगाते हो? वही आपको बताना चाह रहा हूँ। पहले, बहुत पहले की बात है, तब सिंगुलर को दो या दाओ ऐसे बोलते थे, तो तब हम तुम के लिए या आपके लिए दाओ का यूज करते थे। अब धीरे धीरे प्रचलन खत्म हो गया, english वाले अंग्रेज लोग हटा दिए, अब सिंगुलर के लिए भी यू, प्लूरल के लिए भी यू का यूज करते हैं, है ना। जैसे हम बोलते हैं ना कि, अ, तो यहाँ पे आप देखें बहुत से भाषा वाले हम ऐसे बोलते हैं अपने आप को, हम ऐसे कर देंगे, हम वैसे कर देंगे, ऐसे ही बोल देते हैं। तो अब आप देखेंगे ये, ये दाव वाला मैंने रॉन्ग कर दिया, अब इसको भूल जाइए। सिंगुलर सेकंड पर्सन में केवल यू होता है और यू के साथ इसलिए आर लगता है क्योंकि यू बहुवचन है, हमें धोखा हो जाता है। आप या तुम बोल रहे हो सर एक ही व्यक्ति तो है ना, तो आप आर क्यों लगाते हो? बहुत से लोग ने मुझे कहा ही सी एक एक है तो इज लगाए हो, है ना, वी बहुत लोग हैं तो आर लगाए, यू के साथ क्यों आर लगाते यू नहीं। अब आपको क्लियर हो गया, पहले होता था ये दाव, अब वो दाव को कर दो बाव बाव यानी बाय, अब आ गया यू का हो गया बहुवचन है, इसलिए हम आर लगाते हैं। लेकिन भाई बोलते तुम ही है, आप ही हो यू के लिए, क्लियर हो गया। इसलिए सेकंड पर्सन सिंगुलर को भूल जाइए, सेकंड पर्सन प्लूरल ही होता है, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, दोनों में यू का यूज होता है। थर्ड पर्सन का यूज, थर्ड पर्सन मैंने आपको बताया ना, फर्स्ट और सेकंड पर्सन जिसके बारे में बात करते हैं, किसके बारे में, वह, ये लड़का है तो वह पुरुष, शी, वह, दोनों के लिए वह का यूज होता है, लेकिन पुरुष है तो ही, स्त्री है तो शी। और प्लूरल क्या है, बहुवचन, दे, दे यानी वे, दो लड़के हैं, तीन लड़के हैं, या ज्यादा आदमी है, ज्यादा औरतें हैं, सब हैं मिलके, तो हम दे यानी वे, एक है तो वह, ज्यादा है तो वे। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर ही या she, third person plural they या वे। लेकिन मेरा बहुत ही इजी तरीका था टेंस पढ़ाने का, मैं कभी ऐसे नहीं बोलता फर्स्ट पर्सन सिंगुलर के साथ ये लगाओ, सेकंड के, मेरा वैसे नहीं चलता, मैं सीधा सीधा ऐसे बोलता हूँ, ये आपको साथ, आपको आई के साथ लगाना है एम, ठीक है, और उसके बाद यदि, अ, परफेक्ट टेंस है तो आई के साथ आपको लगाना है हैव, पास्ट टेंस है तो हैड लगा दो, है ना, है ना, विल लगा दो, ऐसे मैं बताता हूँ। ये, ये तो एक ही बार फर्स्ट सेकंड छोड़ दो, यू है तो भाई आप लगाओगे यू के साथ आर लगाओगे, हैव लगाओगे, है ना, और हैड है तो हैड ही लगाओगे, और विल सबके साथ वही लगता है। इस प्रकार से मैं बता देता हूँ। मान लीजिए ही है तो भाई ही के साथ इज लगता है, और हैव नहीं लगता, हैज़ लगता है, पास्ट टेंस में हैड ही लगता है परफेक्ट टेंस में, और उसके साथ विल सबके साथ विल लगता है, और, और हैड सबके साथ सेम रहता है। ये मैं बता देता हूँ। शी है तो भी यही नियम काम करता है सी, और यदि वी है, वी हम, तो वी के साथ हम क्या लगाते हैं, आर लगाते हैं, वी हैव लगाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि इसको प्लूरल मान रहे हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही हैड लगाते हैं और विल, बस हो गया। इसको रट लो ना आप, सबके साथ विल लगेगा, है ना, सबके साथ हैड लगता है। बस यहाँ पे ध्यान देना है कि केवल ऐसे, उसको भी शॉर्ट में ऐसे लिख देता हूं मैं कि ऐसे आई यू वी या फिर दे के साथ हम क्या लगाते हैं, हैव लगाते हैं। I have, we have, you have, the है, दे हैव, ऐसे ऐसे बोल देता हूँ। और यदि ही, शी, इट या फिर किसी का नेम है, है ना, तो हम क्या लगा देते हैं, उस साथ हैज़ लगा देते हैं, ऐसे बता देता हूँ। तो ये ज़्यादा सरल तरीका, फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन को भूल जाइए, कंफ्यूजन दूर है। लेकिन मैंने क्यों बताया, ये तो मेरा तरीका है, कोई आपको और टीचर समझा रहे हैं, आप बुक कोई पढ़ रहे हो, आपको यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो, इसलिए मैंने बता दिया। तो भाई ये थी डिटेल में क्लास। देखिए है बेसिक english, लेकिन ये आप नहीं समझोगे फिर आप हमेशा कंफ्यूज रहोगे, इसलिए आज की क्लास यदि थोड़ी पसंद आई हो, आप लोग जानते भी हो तो भाई प्लीज़ बाकी को भी थोड़ा आप लोग समझाइए। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं, ये मत सोचिए कि मुझे आता है मैं बता दूंगा ये भी जान जाएगा, नहीं। यदि मैं ऐसे सोचता तो मैं टीचर नहीं रहता, मैं जानता हूँ, आप लोगों को समझाता हूँ तो मुझे भी आपसे ज़्यादा सीखने को मिलता है। मैं आपसे ज़्यादा वर्ड मीनिंग रोज़ मुझे ज़्यादा याद होता है, मैं ज़्यादा याद करता हूँ आप लोग से, मैं ज़्यादा प्रैक्टिस करता हूँ, ज़्यादा ग्रामर मैं पढ़ता हूँ आप लोगों से, तब आप लोग को ज़्यादा अच्छे तरीके से सिखा सिखा पाता हूँ। आपको अच्छा सीखना है तो आपको दूसरे को सिखाना स्टार्ट कर दीजिए, जो भी टूटा फूटा जो भी आता है दूसरों को सिखाइए, भाइयों को सिखाइए, बहनों को, अड़ोसी पड़ोसी, कोई गरीब बच्चा है english सीखना चाहता है, बैठ जाइए सिखाइए, थोड़ा सा सिखा दीजिए, अरे बेसिक सिखा दीजिए, ही सीट के साथ क्या क्या लगता है, उतना ही भला हो जाएगा। दूसरों का भला करेंगे तो आपका भी भला होगा, जैसे कि मेरे साथ होता है। आप लोगों को सिखाता हूँ तो आपसे ज़्यादा मैं ही सीख जाता हूँ, क्योंकि मैं भी सीख ही रहा हूँ। मैं हिंदी मीडियम से हूँ, कोई english मीडियम का नहीं हूँ, आज तक कभी कोचिंग नहीं की, कहीं भी स्पोकन क्लास मैंने अटेंड नहीं किया, जो आता मुझे ऐसे ही सीख सीख के मैं सीखा हूँ और जितना भी आता है आप लोगों को सिखाने की कोशिश करता हूँ। तो आपको आज की क्लास पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही डिटेल में आप लोगों को ऐसी video बताता हूँ मैं, ताकि एक बार समझ जाओ फिर ज़िंदगी भर के लिए फुर्सत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। टेलीग्राम का लिंक भी मान लीजिए नहीं मिलता तो टेलीग्राम में VISHNU A.T.P जाइए, सर्च कीजिए और उसे फॉलो कर लीजिए। टेलीग्राम में आपको इसका पीडीएफ वगैरह भी वहाँ पर देता हूँ मैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।